अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका लोग के जैसे नरंद्र मूदी जी ने कहा कि रोग प्रतिशक्ति को पैसे बढ़ा ये इनियम सिस्टिम को पैसे मजब इनियम सिस्टिम या रोग प्रतिशक्ति को बढ़ाने में या मजबूत रगने में कैसे मदद करेंगे तो भाई लोग आपको किस वीडियो या किस रोगों को लड़ने की चमता या किस वीडिया में आई रूई में आपको चाहिए तो इस चैनल पे कमेंड बॉक्स पे रहमाला जो है तंदू है तो आप पहला फाइदा सुनिये चोड़ जाए इसका पहला फाइदा है ग्रीन टी और बलड टी तोनों ही इनियम सिस्टिम या रोग प्रतिशक्ता के लिए फाइदेमान हो थे लेकिन एक एक दिन में उसको तो कभी पी ज्यादा मात्रा में सेवन करना चाहिए आपको नुक्सान हो सकता है आपको यह क्या सदो ही एक दिन में एक दो कप ही आपका प्रयोग करना चाहिए इनियम सिस्टिम इससे भी बढ़ता तो दूसरा कि तो खाल लोशुन खाने से इनियम सिस्टिम बढ़ाई जा सकते है भाई लोग आप चोगांगी कि इस्ट करने में सहीयोत होते हैं जिसमें परियाफ्त मातर में इलिम सिल जिप सैलफर फिलियम और विटा इसका विटा में कच्छा लसुन नहीं पाए लगा मुझे लग आलग सतरा लगेगा और उसका बास बहुती घंता मारता है वालोक को आपको बास ना मारने के लिए कि मातरा को पंपर करता है और लिए जिप सलफर सेली और विटाम ए वी बढ़ाने में सहीर करता है तिसरा देलिंग आप डेलिंग रूटिंग में ध्य तो खाती होते हैं धेके सेवन भी इनियों पावर बढ़ाते हैं जिसके साथ ही पच्चन तंत्र को भी पहितर रखने मे मददगार होती है तो बाए लोग जोई का सेवन आप डेली कीजिए और इनियों सिस्टिम को यार प्रती शमता को बढ़ानी में धही भी सबसे आच्या माना जाते हैं आपको खासी हो तो देलिंग का सेवन ना कीजिए आपको खासी नहीं हो तो आप जुरूर देलिंग कर स कि चौंगता फाइदा इस तरहें कोडिसी में परियाप मात्रा में फाइबर पाये जाते हैं साथ ही उसमें अंटी माइक बीन एंटी माइक बीन वोथ एंटीस का सेवन करने सेवन नियों सिस्टिम मस्बद बनाने के लिए आपको रोट भारूस का सेवन करना चाहिए हो नियों सिस्टिम को मजबुत रखने में मदल करें तो सबसे लास्ट है किस तरह से विटामिन डी भी आमारी शरीप काम करेगा रोग समता को कैसे इसका है वालोगी विटामिन डी हमारी नियों भोती महत्यों पूर्म होते हैं जिससे कई रोगों से होती कारगर माना गया है विटामिन डी आपसे विटामिन डी का भी सेवन करना चाहिए और आपने शरीर को रोग प्रतिशमता से बचना चाहिए और नए डॉक्तर लोग कईते हैं तो हमारे डेलिंग रुटिम में आप ये फाइदे या पाच ऐसे कुछ सेवन कीजिए आप कि एवनी सिस्टेम बड़े ही आसानी से बड़ेगी बोड़ें बड़ें तो भाई लोग पसित नहीं मेरे चैनल में और